प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो क्लास में हम navodaya mansik yogyata के अंतर्गत छिपी हुई अर्थात निहित आकृति वाले प्रश्नों का अभ्यास करेंगे। देखिए बच्चों, नवोदय की तैयारी के लिए प्रैक्टिस बहुत जरूरी है। आप लगातार प्रैक्टिस करते रहिए, निश्चित तौर पर आपको सफलता मिलेगी। और इसीलिए हम आपके बीच यह प्रैक्टिस सेट भी लेकर आए हैं, जिसमें हम जानेंगे कि किस प्रकार से हम छिपी हुई अर्थात निहित आकृति वाले प्रश्नों को बना सकते हैं। आप क्या कीजिएगा, इसी वीडियो में जितने भी प्रश्न आ रहे हैं उन सभी प्रश्नों को ध्यान से देखिएगा और खुद से ही इसके प्रश्नों को हल करने का प्रयास कीजिएगा और इसका जो सही उत्तर है उसे आप कमेंट कीजिएगा। यहाँ पर आपके प्रैक्टिस के लिए हम इसको एक्सप्लेन भी कर रहे हैं, लेकिन मैं चाहता हूं कि इसका उत्तर सबसे पहले आप दें, ठीक है। तो आप सबसे पहले क्या करना, वीडियो को रोक लेना जैसे ही प्रश्न जो है स्क्रीन पर आता है। उसके बाद अपने हिसाब से सोचना कि इसका उत्तर कौन सा होगा। उसके बाद आप चेक करना कि जो वीडियो में बताया जा रहा है आंसर वो आपके आंसर से मैच होता है कि नहीं होता है, अर्थात आपने जो आंसर दिया है वो सही हो है कि नहीं है। तो चलिए, पहला प्रश्न आपके बीच है। इस प्रकार के प्रश्नों में इस ओर जो है समस्या आकृति होती है, जैसा कि अन्य पाठ में भी होता है, और इधर जो है उत्तर की चार आकृतियां होती है। इसमें होता क्या है, यहाँ समस्या आकृति जो दिखाई दे रहा है, जो बॉक्स के अंदर में है, ऐसी ही आकृति को आपको हूबहू इसमें ढूंढना है। ये जो चार अलग-अलग विकल्प दिए गए हैं उनमें से किसी एक ऑप्शन पर जो है ऐसी आकृति है, छिपा हुआ है, उसी को आपको ढूंढना है। तो किस प्रकार से ढूंढेंगे, सबसे पहले आप इसको ध्यान से देख लीजिए। ये एक प्रकार से वी शेप में है, तो चारों ऑप्शन में आप देखिए कि कहां कहां पर वी शेप बना हुआ है। यह प्रश्न बहुत ही सरल है, देख सकते हैं यहाँ पर वी शेप नहीं बना है, यहाँ पर भी नहीं बना है, यहाँ पर भी नहीं बना है, लेकिन यहाँ पर बीचों बीच दिख रहा है। अब हम देखते हैं, इसको आंसर नहीं करेंगे, थोड़ा सा हम इसको इस प्रकार से करके देखेंगे कि यहाँ पर जो दिया गया है वो है कि नहीं है। इस प्रकार से देख सकते हो, ऐसा बना हुआ है ये, है ना भाई, ऐसा मुड़ा हुआ है। तो इसमें भी देखोगे ये वी तो है, ये वी तो है, इसके साथ ही साथ यहाँ पर इस प्रकार से मुड़ा हुआ है। तो जो आकृति यहाँ पर है ठीक वही आकृति यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। तो पहला प्रश्न का ऑप्शन जो है उत्तर एक होगा, ठीक है। अब जो है दूसरा प्रश्न आपके बीच है, जिसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर एक एच आकार में आकृति बना हुआ है। अब आपको इसमें से ढूंढना है कि कौन सा होगा। पहले नजर में आप देख सकते हैं कि इसमें नहीं है, उसके बाद इसमें भी नहीं है, त्रिभुज बना हुआ है। जो दूसरा है और तीसरा है वो उसमें जो है एच बना हुआ नजर आ रहा है, लेकिन इसमें आड़ी है, इसमें खड़ी है। आप देख सकते हैं जैसा प्रश्न में है उसी प्रकार से यहाँ पर बना हुआ है। तो इसका जो उत्तर होगा वो होगा ऑप्शन तीन, ठीक है। अब आपके बीच अगला प्रश्न है, प्रश्न क्रमांक तीन। इसको ध्यान से देखिए, इसका उत्तर कौन सा होगा।
अब ये थोड़ा सा कठिन लग रहा है, जब भी परीक्षा में पूछा जाएगा तो कुछ प्रश्न जो है काफी सरल होंगे, जैसे कि हमने पहला दूसरा को देखते हुए बता दिए, लेकिन तीसरा प्रश्न अब थोड़ा सा घुमावदार लग रहा है। तो जरा भी आपको मन को अशांत नहीं करना है, आप जो है बिल्कुल ध्यान से धैर्यपूर्वक इसको बनाएंगे। सबसे पहले जो है आप इसको ध्यान से देखिएगा जो इसमें दिखाया जा रहा है, ठीक है। हम देखते हैं कि ये त्रिभुज आकार में है और नीचे में इसका जो लाइन है सीधा होने के बजाय इस प्रकार से मुड़ा हुआ है, ठीक है। एक्चुअली त्रिभुज नहीं है, ये चतुर्भुज है, लेकिन पहले नजर में त्रिभुज जैसे दिखता है, जो नीचे में इस प्रकार से मुड़ा हुआ है। हम इसमें भी देखते हैं, ऐसा लग रहा है कि इसमें भी उत्तर है, लेकिन इसमें नहीं है। सबसे पहले देख सकते हैं इसमें इस प्रकार से नहीं है, तो आप दूसरे नंबर को सोचना बंद कर दीजिए, ये उत्तर में नहीं होगा। उसके बाद इसको भी ध्यान से देखते हैं क्या इसमें है, इसमें भी लग रहा है कि उत्तर हो सकता है, लेकिन इसमें आप देख सकते हैं जो त्रिभुजाकार बना हुआ है, अगर हम इस प्रकार से किसी भी रेखा पर इस प्रकार से लाइन खींचे तो आप देख सकते हैं ये इस प्रकार से बन रहा है, तो ये भी नहीं है, ठीक है। अब आता है पहला और चौथा। तो ध्यान से देखा जाए, यदि हम यहां से इस प्रकार से आगे बढ़ाते हैं, इस प्रकार से यहाँ आगे बढ़ा दिए, फिर इस प्रकार से और इस प्रकार से। अब हम ध्यान से देखते हैं कि जो आकृति प्रश्न में दिया गया है ठीक इसी प्रकार से आकृति चौथे में बन रहा है, ये इसका सही उत्तर होगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न, वीडियो को रोक लीजिएगा, पॉज कर लीजिएगा, आप पहले कमेंट करेंगे फिर आप चेक कीजिएगा। यहाँ पर स्वास्तिक का निशान है, हम देखते हैं कि किसी में भी नहीं दिख रहा है, लेकिन ध्यान से देखेंगे इसमें एक क्रॉस बना हुआ है, लेकिन अगर इसको इस प्रकार से चिन्हांकित कर दे तो जैसा प्रश्न में दिया गया है ठीक उसी प्रकार से दिखाई दे रहा है। तो इस प्रकार से ऑप्शन दूसरा इसका उत्तर होगा, ठीक है। अब प्रश्न क्रमांक पांचवा, यहाँ पर हमको सबसे पहले देखना है कि प्रश्न में किस प्रकार से आकृति है, और ये काफी सरल प्रश्न है। देख सकते हैं ऐसी आकृति दूसरा में और चौथा में दिखाई दे रहा है। तो सबसे पहला काम ये कीजिए, जो पहला और तीसरा है इसको आप अपने ऑप्शन से बाहर कर दीजिए। अब दोनों को ध्यान से देखिए तो हम देखते हैं कि दूसरा इसका सही उत्तर है। तो इस प्रकार से आपने पांच प्रश्न का अभ्यास किया। और भी प्रश्न है देखते हैं, वो भी जो है निहित आकृति पर डिपेंडेंट है। यहाँ पर जो समस्या आकृति उसको ध्यान से देखिए, इस प्रकार से चित्र जो है चारों ऑप्शन पर कहाँ दिखाई दे रहे हैं, क्या तीसरा में दिखाई दे रहा है, क्या चौथा में दिखाई दे रहा है? हमको लगता है कि तीसरा और चौथा में नहीं है। हम सबसे पहले इसको यहाँ से हटा दिए। अब जो है हम पहला और दूसरा को ध्यान से देखते हैं, तो पहला में भी है, दूसरा में भी है, लेकिन यहाँ पर जो बीचों बीच लाइन खींचा हुआ है पहला में नहीं है, दूसरा में है, दूसरा इसका उत्तर होगा, ठीक है। अब सातवां प्रश्न देखते हैं, ध्यान से देखिए इसका उत्तर कौन सा होगा। इस प्रकार से जेड नुमा आकृति बना हुआ है, लेकिन ऊपर का लाइन लंबा खींचा हुआ है। हम देख सकते हैं कहाँ कहाँ पर जेड बना हुआ है। पहले ऑप्शन में भी पहला जो विकल्प है उसमें भी जेड बना हुआ है, ये देख सकते हैं ये जेड बना हुआ पहले ऑप्शन में, ठीक है, लेकिन यहाँ पर और बढ़ना चाहिए, ये नहीं है। दूसरे को देखोगे तो दूसरे में जेड नहीं बना है तो ये नहीं होगा। उसके बाद तीसरे को ध्यान से देखते तो तीसरा में आप देख सकते हैं यहाँ से लेकर के इस तरफ जो है जेड बना हुआ है, जेड तो बना है लेकिन काफी बड़ा है, ठीक है। अब चौथे में देखते हैं कहाँ पर जेड बना हुआ है। आप देख सकते हैं यहाँ से यहाँ तक एक जेड बना हुआ है और इस लाइन को यदि हम आगे बढ़ाते हैं तो ठीक जैसा कि प्रश्न में है वैसा ही दिखाई दे रहा है, तो इसका उत्तर ऑप्शन चार होगा। अब जो है अगला प्रश्न देख सकते हैं, आठवां नंबर का प्रश्न जो है आपको इसे ढूंढना है, जो आठवें नंबर के प्रश्न में है, इस आकृति को ढूंढना है चारों में से कहां पर है। आप सबसे पहले क्या कीजिएगा, किसी एक पॉइंट को फोकस कीजिए, जैसे कि यहाँ पर एक पेंसिल नुमा आकृति बना हुआ है त्रिभुज और आयत के माध्यम से। हम देखते हैं कि ना तो पहला में है ना तो चौथा में है, तो सबसे पहले हम जो है पहला और चौथा को अपने ऑप्शन से बाहर कर देते हैं ताकि हमें समझने में आसानी हो। अब क्या करना, दोनों को ध्यान से देखना कि कौन सा उत्तर होगा। आप देखेंगे कि यहाँ पर इस प्रकार से तिरछा मुड़ा हुआ है, यहाँ पर नहीं है, दूसरा में, तीसरा में है। तो हम एक प्रकार से इस आकृति को बनाकर देखने का प्रयास करते हैं। यहाँ से इस प्रकार से जाएगा, ठीक है। अब उसके बाद ये त्रिभुज बन गया और ये उसके बाद चतुर्भुज भी है, इस प्रकार से पेंसिल नुमा बन गया। तो जो प्रश्न में आकृति है ठीक वैसी आकृति जो है ऑप्शन तीन में दिखाई दे रहा है, तो ऑप्शन तीन इसका उत्तर होगा। अब प्रश्न क्रमांक नौवां, ध्यान से देखिए, ये जो है एक प्रकार से बी जैसे आकृति दिख रहा है। हम ध्यान से देखते हैं ऑप्शन में, तो यहाँ पर तो नहीं बना हुआ है, ये नहीं होगा। दूसरा को देखते हैं, दूसरा भी नहीं है। तीसरा और चौथा बच गया, तो हम ध्यान से देखते हैं तो यहाँ पे हमको नजर आ रहा है, देखिए ये इस प्रकार से ये बना हुआ है ये, तो इसका उत्तर क्या होगा, ऑप्शन तीन इसका उत्तर होगा। अब लास्ट प्रश्न है आज की वीडियो का, ध्यान से देखिएगा, ढूंढिए, बहुत ही सरल है प्रश्न जो है। ये आकृति को आपको ढूंढना है, ठीक है, ये आपको ढूंढना है। आप देख सकते हैं इसमें भी नहीं है, इसमें भी नहीं है, इसमें भी नहीं है, ये चौथा में इसका उत्तर है। तो इस प्रकार से ये बहुत सरल होता है, लेकिन यदि हो सकता है एक आध प्रश्न जो है आपको कठिन भी पूछा जाए, वो एक प्रश्न जो कठिन पूछा जाता है वही आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है कि उसको आप छोड़िएगा मत। इसके लिए लगातार आपको प्रैक्टिस करने की आवश्यकता है। तो अगले पार्ट में हम जानेंगे कि किस प्रकार से हम आकृति निर्माण कर सकते हैं। UjjwalLakshya यूट्यूब चैनल से जुड़े रहिएगा। नमस्कार।